तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ आईफोन के अंदर एक नया अपडेट आया है। वहाँ पर iOS 15.1 15.3 का पब्लिक वर्जन को Rollout कर दिया गया और ये सबको Rollout हो गया है। इसके अंदर सबसे ज़्यादा मेन चीज़ ये है, यहाँ पर यहाँ पर कुछ बग्स को फिक्स किया गया और कुछ सिक्योरिटी के इंप्रूवमेंट की गई है और कुछ नए फीचर यहाँ पर जोड़ा नहीं गया, मतलब नॉर्मल सा यहाँ पर अपडेट दिया गया है। ये अपडेट आपको चेक करने के लिए आपको करना क्या होगा, आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है वहाँ पर जनरल में। जनरल में जाने के बाद आपको वहाँ सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो वहाँ पर आप देखेंगे ये 15.3 का ये अपडेट आ चुका है। यहाँ पर मैं स्क्रीनशॉट लगा के दिखा रहा हूँ। यहाँ पर लिखा हुआ है include bugs fix and security update for your iPhone requirement. यहाँ पर लिखा है कि हमने सिक्योरिटी अपडेट और कुछ बग्स को फिक्स किया है, फिक्स किया है और इन सभी आईफोन को आपको डाउनलोड करना चाहिए, रिकमेंड कर रहे हैं, क्योंकि इससे आपकी सिक्योरिटी में इंप्रूव होने वाला है। अगर आपको कुछ पता हो, अगर आप सफारी यूज़ करते हैं तो आपको शायद पता भी होगा, कुछ दिन पहले या कुछ हफ्ते पहले वहाँ पर कुछ बग्स आ रहे थे सफारी के अंदर। वहाँ पर ब्राउजिंग हिस्ट्री और कुछ डेटा वहाँ पर सिक्योरिटी में प्रॉब्लम आ रही थी, या बोल सकते हैं सिक्योरिटी में दिक्कत आ रही थी सफारी को। तो सबसे मेन चीज़ वहाँ पर सफारी की सिक्योरिटी को अपडेट कर दिया गया है। अगर आप सफारी यूज़ करते थे तो आपको पता होना चाहिए कि वहाँ पर उसकी सिक्योरिटी को इम्प्रूव कर दिया गया और अच्छी वहाँ पर सिक्योरिटी कर दी गई है। तो सबसे मेन चेंज तो यही है कि आईफोन में सफारी की सिक्योरिटी को चेंज किया गया है और कुछ नया इम्प्रूवमेंट नहीं आया है, बस सिक्योरिटी में ही इम्प्रूवमेंट किया गया है। दोस्तों यही लेटेस्ट अपडेट आया था आईफोन की तरफ से 15.3 में, यही उसमें नए चेंजेस थे। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you दोस्तों। और सबसे ज़रूरी चीज़, क्या हमें ये अपडेट करना चाहिए हमें अपने आईफोन में? तो ज़रूर ये आपको अपने आईफोन में डाउनलोड करना चाहिए। इससे आपकी सिक्योरिटी बनी रहेगी, आपका डेटा कहीं के कहीं नहीं जाएगा और पूरी सिक्योरिटी आपकी बनी रहेगी। तो हमेशा आपको अपने लेटेस्ट आई लेटेस्ट सॉफ्टवेयर अपडेट को करके रखना चाहिए। ये वाले सॉफ्टवेयर वर्जन को तो आपको डेफिनेटली डाउनलोड और इंस्टॉल करना चाहिए अपने आईफोन में। तो मैं तो नहीं तो कर लिया है, आप भी करें जाके। तो thank you. और दोस्तों सबसे ज़रूरी चीज़, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। और अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ, कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो thank you दोस्तों।